स्टोरी ऑफ English का जो ये VVI question का जो सीरीज चल रहा है, इसके सेकेंड पार्ट में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और फिर भी प्रीवियसली हमने चार बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का स्टडी किया था, तो चलिए इस पार्ट टू में हम लोग फिर से चार और प्रश्नों का स्टडी करेंगे जो काफ़ी VVI है। तो चलिए आज के फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि इस क्वेश्चन नंबर फाइव में चलेंगे। तो ये देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कर, कहता है। Write a short note on Indian English poetry. Indian English poetry पर यानी भारतीय अंग्रेजी काव्य पर एक शॉर्ट नोट लिखना है। तो चलिए इसका आंसर समझते हैं। आंसर में बताया गया है कि in Indian English poetry began to be written in the early part of the nineteenth century. ध्यान दीजिएगा, भारत में जो है कविता की जो रचना की गई या लिखी जाने लगी वो उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में शुरू किया गया इसको। H C Derozio, K P Ghosh, Toru Dutt, Manmohan Ghosh, ये सारे जो नाम हैं, ये जो लोग हैं etcetera are the pioneers in this field, इस क्षेत्र के प्रमुख जो हैं कवि हैं कह सकते हैं। यानी भारत में जो कविता की शुरुआत की गई उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में, उसमें इन सबों का नाम बड़ा ही महत्वपूर्ण है। Sarojini Naidu known as the Nightingale of India, Sarojini Naidu को भारत के बुलबुल के नाम से भी जाना गया। कंपोज्ड मैनी लिरिक्स, उन्होंने कई लिरिक्स को कंपोज किया, उनकी रचना की। Under the influence of great romantic poets of England, उन्होंने इंग्लैंड के जो महान जो रोमांटिक पोएट्स थे उनसे प्रभावित होकर के उन्होंने कई सारे लिरिक्स को कंपोज किया था। किसने? तो सरोजनी नायडू ने। आर एन टैगोर यानी Rabindranath Tagore got Nobel Prize for literature. और आपको पता है कि साहित्य के क्षेत्र में रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज भी दिया गया, जो कि दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार भी है। फॉर his masterpiece Gitanjali, किसके लिए दिया गया, कौन से क्रिएशन के लिए? तो उनके, उनका जो सबसे महत्वपूर्ण क्रिएशन था, रचना थी गीतांजलि, इसके लिए रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया Nobel Prize. Aurobindo Ghosh, a seer and nationalist, wrote the epic Savitri. और एक बहुत ही बड़े जो पोएट थे अरविंदो घोष, उन्होंने सावित्री जो ग्रंथ था, एपिक था, उसका रचना उन्होंने किया था। There after, इसके बाद a host of writers like Nissim Ezekiel, A K Ramanujan, Jayant Mahapatra, P Lal, K K N Daruwalla, Shiv K Kumar, Kamala Das etcetera enriched Indian English poetry with the variety of themes and style. और इसके बाद बहुत से ऐसे नाम है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, निजी एजेकियल का नाम आता है, ए के रामानुजन का नाम आता है, जयंत महापात्रा, पी लाल, के के एन दारूवाला, शिव के कुमार, कमला दास, ये सब सारे के सारे जो भारतीय अंग्रेजी कवि थे या कवित्री थी, उन्होंने क्या किया, भारतीय कविता को एक नया शैली, एक नया विविधता और शैली प्रदान किया। तो चलिए ये था आज का फर्स्ट VVI क्वेश्चन। हम लोग अब हम लोग चलेंगे सेकंड क्वेश्चन की ओर। तो आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलेंगे। Write a short note on Indian English novel. भारतीय अंग्रेजी उपन्यास पर एक शॉर्ट नोट लिखना है। तो चलिए इसका जरा आंसर समझते हैं। तो कहता है novel is the story of man in society. Novel क्या है? The story of man in society, किसी समाज में किसी व्यक्ति की कहानी है। Fielding has called it a comic epic in prose. R K Narayan, Mulk Raj Anand and Raja Rao are regarded as the pioneers in this field. देखिए अगर नोवेल की बात की जाए भारत में तो इसमें कुछ नाम है, जैसे आर के नारायण का नाम आता है, मुल्क राज आनंद का नाम आता है, राजा राव, इन सबों को इस क्षेत्र में यानी कि नोवेल के क्षेत्र में अग्रणी उपन्यासकार, नोवेलिस्ट माना जाता है। They established a great tradition, उन्होंने एक बहुत ही बेहतरीन परंपरा की स्थापना किया। These novels reflect the social, political and cultural life of India. ये सारे नॉवेल्स ने क्या रिफ्लेक्ट किया, क्या प्रदर्शित किया? तो जैसे भारत के सामाजिक, राजनैतिक और सांस्कृतिक जीवन को प्रदर्शित किया। Indian English novel has now got world wide recognition. जो भारतीय अंग्रेजी उपन्यास है ना, वो पूरे दुनिया में हम कह सकते हैं कि world wide, world wide recognition, यानी कि पूरे दुनिया में इन्होंने पहचान जो है भारतीय नोवेल ने स्थापित किया है। कमला मार्कंडे, नयन तारा संघल, खुशवंत सिंह, मनोहर मालगांवकर, अनीता देसाई, अरुण जोशी, विक्रम सेठ, अमित घोष, अरुंधति रॉय, किरण देसाई, झुम्पा लाहिड़ी, ये सब ऐसे नाम हैं have taken Indian novel to a great height, जिन्होंने भारतीय उपन्यास को एक नई ऊंचाई तक पहुंचाने का काम किया है। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेकंड क्वेश्चन। अब हम लोग चलेंगे थर्ड क्वेश्चन की ओर। तो चलिए आज के थर्ड क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आज का थर्ड क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर सेवन है, आप देख पा रहे हैं, write a short note on English as the second language of India, यानी भारत में अंग्रेजी द्वितीय भाषा के रूप में इस पर एक शॉर्ट नोट लिखें। तो चलिए इसका आंसर समझते हैं। English is taught as the second language in India. Bharat में अंग्रेजी को द्वितीय भाषा के रूप में पढ़ाया जाता है या सिखाया जाता है because, क्योंकि Hindi is our national language, Hindi हमारी मातृभाषा है या राष्ट्रीय भाषा है। हाउएवर तो भी English has become the language of science, फिर भी जो English है वो साइंस का, विज्ञान का भाषा है, कॉमर्स वाणिज्य का भाषा है एंड टेक्नोलॉजी और तकनीक का भाषा है। It is a global language, यह एक वैश्विक भाषा है। देयरफॉर इसीलिए the working knowledge of English is very important for Indians, इसलिए भारतीयों के लिए अंग्रेजी भाषा का वर्किंग नॉलेज बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Without the knowledge of English, अंग्रेजी के ज्ञान के बिना। आगे देखेंगे the prime minister's campaign of make in India, Bharat के रा-, अ, प्रधानमंत्री ने जो कैंपेन चलाया है make in India can not be successful, ये सफल नहीं हो सकता। English opens new vistas to the latest knowledge acquired by the western countries for Indians. और आपको मैंने प्रीवियसली, अ, वीडियोज में भी बताया था कि जो वेस्ट कंट्रीज हैं, जो पश्चिमी देश हैं, उन्होंने भारत के लिए अंग्रेजी का बेहतरीन जो नॉलेज है वो प्रोवाइड करवाया ब्रिटिशर्स ने खास करके। English also functions as a link language between the south and the north of India. तो English जो है साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया के बीच एक लिंक लैंग्वेज के रूप में अपना कार्य निभाता है। सो इसलिए our attitude to English as the second language in India must change. तो जो है English, जो English है भारत में द्वितीय भाषा के रूप में, यह अवश्य ही ये हमारा एटीट्यूड इसके प्रति बदलना चाहिए। It should be taught to the students from the primary level of education. अंग्रेजी को हमारे शिक्षा के क्षेत्र में प्रारंभिक स्तर से ही अंग्रेजी को शामिल किया जाना चाहिए। It is no longer a foreign language. अब अंग्रेजी जो है, अ, अब तक यानी लंबे समय तक अब जो है एक विदेशी भाषा नहीं है। It is the language of the job marketing too. ये जो भाषा है अंग्रेजी भाषा, ये जॉब या मार्केटिंग का भी भाषा है। तो चलिए आज के अंतिम प्रश्न की ओर आगे हम लोग बढ़ेंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा होने वाला है क्वेश्चन नंबर, आज का फोर्थ क्वेश्चन, यानी कि आज इसमें सीरियल में क्वेश्चन नंबर 8। जरा इसको समझते हैं। Write a short note on global English, वैश्विक अंग्रेजी पर एक शॉर्ट नोट लिखें। ये भाई ये क्वेश्चन एकदम से VVI है और ये लगभग हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए आज इसका आंसर समझते हैं। तो, अ, क्वेश्चन यही था कि हमारा कि ग्लोबल English पर यानी वैश्विक अंग्रेजी पर एक शॉर्ट नोट लिखे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। It is a fact that, यह एक फैक्ट है कि English is spoken all over the world, अंग्रेजी पूरे विश्व में बोली जाने वाली भाषा है।
The majority, अगर प्रमुखता की बात की जाए, the majority of the world population, अगर विश्व की जनसंख्या में अगर मेजोरिटी की बात की जाए, एक बड़े पैमाने की बात की जाए, तो वो क्या करते हैं, स्पीक English, वे अंग्रेजी बोलते हैं। यानी कि पूरे विश्व की एक बहुत बड़ी जनसंख्या क्या करती है, अंग्रेजी बोलती है। It is also spoken in the largest number of country, अंग्रेजी दुनिया की सबसे ज़्यादा देशों में बोली जाने वाली भाषा भी है। All the earlier colonies of the British Empire, यानी ब्रिटिश एम्पायर के जितने भी कॉलोनीज थे, जितने भी उपनिवेश थे अंग्रेजी साम्राज्य के, इंक्लूडिंग इंडिया, इंडिया जिसमें भारत भी शामिल है, had the presence of this language, वहाँ पर ये लैंग्वेज यानी अंग्रेजी अभी भी बोली जाती है। The United States has English as its main language, अगर यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका की बात की जाए तो वहाँ पर अंग्रेजी ही वहाँ की मेन लैंग्वेज है। In the European countries like Russia, European देशों जैसे रसिया, रूस, फ्रांस, जर्मनी, इनकी बात अगर की जाए तो English is spoken by a large number of people, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा लोगों के द्वारा, बड़े बड़ी संख्या में लोगों के द्वारा अंग्रेजी बोली जाती है। It is the main language of the United Nations, यह यूनाइटेड नेशंस का भी मेन लैंग्वेज है। इवन the यहाँ तक कि Chinese people are learning this language, China के लोग भी ये लैंग्वेज को सीख रहे हैं। In order to complete with the world, compete with the world in the age of global market economy, और वैश्विक बाजार और अगर इकोनॉमी की बात की जाए तो उस दृष्टिकोण से भी ये लैंग्वेज काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अब इसका पार्ट थ्री में हम लोग पांच क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उसका स्टडी करेंगे और मैं उम्मीद करूंगा कि आपके जो फिफ्टीन मार्क्स आने हैं स्टोरी ऑफ English से ये आपके आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।